हेलो दोस्तों आप सभी का मेरे यूट्यूब चनल सेख समस्या में स्वागत है आज हम केले के बारे में बात करेंगे कुछ लोगों को केले खाने का बहुत शोग होता है जो अपनी बड़ास कुछ ऐसे निकालते हैं लेकिन फिर केला भी अपनी बड़ास निकालने में बरसो सफताद माना जाता है कहीं लोग बिचारे केलों के साथ कुछ ऐसे भी खिलवाड़ करते हैं क्या आप जानते हैं 100 ग्राम की केले में 25 ग्राम कार्वोहडरेट 1.25 ग्राम प्रोटीन ओमेगा 3 बोटेश्यम फासफोरस आधी भरबूर मात्रा में पाए जाते हैं अब सुनिए केले में पाए जाने वाले ओश्ये गुनों के बारे में नमबर एक गमा खासी सांस की परेशानी में केले के चिल्कों को सुखा कर जलाएं और बारीच पीस कर रखें रात को सब्सक्राइब आजी चमच रात को गरम पानी से रोगी को पंद्रह दिन किया अवश्ये लाब हो नमबर दो दिल में दर्द होना अगर किसी को कभी कभी दिल में दर्द मेंसिज होता है तो इसका भी बड़ा सरल उपाय है दो केले को दो चमच शहद की साथ कुछ दिन खिलाएं अवश्ये लाब होगा नमबर तीन मुह के अलसर या चालो में एक केला गाएं की दही के साथ कुछ दिन सेवन करें और साथ में पिटकड़ी पानी में डालकर खुला करें नमबर चार पेट की आतों में दो केले 250 ग्रैम्स दही से एक महीना खाने से पुराने दस्त एव पेट का इंपेक्शन की हो जाता है नमबर पांच नाक से खून बहने पर एक पका हुआ केला शक्कर मिले दूर की साथ आड़ दिन लें और शिलाब होगा तो दोस्तों मैंने इस वीडियो के मात्यम से फलो के ओश्दिय गुनों के बारे में आपको जानकारी देने की कोशिश की है इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं पसाजना इस लाइक भी कर सकते हैं मेरी परातना है संपुन भारत सुवस्त और निरोगी रहे रन्यवाद